पौराणिक ग्रंथों में उलेक मिलते हैं कि श्री राम ने लंका पर चढ़ाई की थी और विजे प्राप्त करने के लिए समुद्र के किनारे शिवलिंग बनाकर भगवान शिव की पूजा की थी परसंद होकर भोले लात ने श्री राम को विजे शिरी का शीरवाद दिया था भगवान राम शिर्लंका से जब वापिस लोटे थे तो महादेव की इस थान पर उन्होंने पूजा की थी इसी कारण इसका नाम रामेश्वर मंदिर और रामेश्वर दुई पड़ा मानिता के मताविक रावन का बद करने के बाद भगवान राम और देवी सीता के साथ रामेश्वर के तड़ पर भारत लोटे थे रावन एक ब्रामन था ब्रामन को मारने के दोश को खतम करने के लिए श्री राम भगवान शिव की पूजा करना चाहते थे यहां कोई मंदिर नहीं था इसलिए शिब जी की पूर्ती लाने के लिए हनुमान जी को केलाश पर बद भेजा गया हनुमान जी को केलाश से आते आते समय लग गया इसी बीच देवी सीता ने समुद्र की रियत को मुठी में लेकर शिबलिंग बनाया और भगवान राम ने शिबलिंग की पूजा की हालमान जी जब क्यलाज से वापिस आये तो उनके पास भी एक शिव लिंग था जिसे वहीं पर स्थापित कर दिया गया रामेश्वर मंदिर को रामनाच स्वामी मंदिर के दूसरे नाम से भी जाना जाता है ये भगवान शिव के पारा जोतिर लिंगों में से एक है हिंदु धर्म के मताविक चार धामों में से एक माना जाने वाला रामेश्वर धाम है जैसे उत्तर भारत में काशी का महत्व है उसी तरह दक्षिन भारत में रामेश्वर मंदिर का महत्व है फिर आमेश्वर हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी से चारों और से घिरा हुआ है और शंक के अकार का दूईप है सदियों पहले ये दूईप भारत की मुख्य भूमी से जुड़ा हुआ था मगर धीरे धीरे सागर की तेज लहरों से कट कर अलग हो गया ये टापू चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है और उसे एक पुल की सहायता से जोड़ा गया है श्री रामेश्वर मंदिर के अंदर कुल 24 कुएं का निर्मान किया गया है जिनें तीर्थ कहा जाता है मंदिर के बाहर केई कुएं और भी हैं मगर उनका पानी खा रहा है मंदिर के अंदर के कुएं का जल मीठा है माननेता के मताविक ये कुएं भगवान राम के वानों से तियार किये गए थे उन्हें अनेक तीर्थों के जल मंगवा कर इसमें छोड़ा था उनसी कारण इन्हें तीर्थ कहा जाता है उसके नाम गंगा, यमना, गाए, शंक और चक्र रखे हुए हैं पंद्रमी शताबदी में राजा उडाएन, सेतुपती और नागूर निवासी वैश्य ने 1450 इस्वी में 78 फीट उन्चे गोपुरम का निर्मान करवाया था सोल्मी शताबदी में मंदिर के दक्षिन में दूसरे हिस्से की दिवार का निर्मान तिरुमल्य सेतुपती ने करवाया था मंदिर के दौर पर तिरुमल्य एवं उनके पुत्र की मूर्ती विराजमान है सोल्मी शताबदी में मदुरई के राजा विश्वनात नायक के आधीन राजा उडायन सेतुपती ने नदी मंदप का निर्मान करवाया था माना जाता है वर्तमान समय के रामेश्वर मंदिर का निर्मान सतारवी शताबदी में हुआ था जानकारों के अनुसार राजा, किजहावन, सेतुपती या रगुनात किलावन ने मंदिर के निर्मान में मुख्यव योगदान दिया था राम एश्वर मंदिर में एक अकर्शक वास्तुकला दिखाई देती है जो दुनिया भर के प्रेटकों को कर्शित करती है दक्षिन भारत के सभी मंदिरों की तरह उन्ची दिवारें मंदिर को चारो तरफ से रखवाली करती है दिवार पूरव से पश्चिम तक 865 फीट और उत्तर से दक्षिन तक 675 फीट दूर है पश्चिम में तीसरा गलियारा है जो सेतु माधव मंदिर का मार्क प्रशस्त करता है उसी गलियारे की लंबाई 3850 फीट है जो दुनिया का सबसे लंबा गलियारा है इस मंदिर के अंदर दो लिंग है पहला परमुक्ष देवता रामा लिंगम है और उसे माता सीता ने बनाया था दूसरा विश्व लिंगम जो केलाश से हानुमान जी द्वारा लाया गया था हिंदू धर्मशास्तरों और पुराणों में रामेश्वरम का नाम गंध मादन परवत कहा जाता है यहाँ पर भगवान शिरी राम ने नव ग्रहों की स्थापना की और सेतु बांध का यहाँ से शुरुवात हुई थी रामेश्वरमंदिर के कुंड में डुपकी लगाने से सारी बीमारियां दूर हो जाती है और पापों से मुक्ती मिलती है यह पवित्र स्थान पर माता दुर्गा ने महिशासुर का वद किया था रामेश्वरमंदिर में महाशिवरात्री का त्योहार बेहद धूम धाम से मनाया जाता है चार परमुक धामों में से एक रामेश्वरमंदिर में लाखों लोगों की आस्था जुड़ी है रामेश्र मंदिर का गलियारा विश्व का सबसे लंबा गलियारा है आशा करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो जल्दी से हमारे चैनल को लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए और कॉमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा धन्यवाद